हेलो फ्रेंड्स, आज का जो टॉपिक है वो है हमारा मार्कशीट। इस Video में जो आपके लिए लेके आए हैं वो है हमारा मार्कशीट के वो सभी टॉपिक्स जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है और बेसिक से लेके advance तक मैंने वो सभी टॉपिक्स कवर करा दिए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे जो गिवन डेटा हमारे सामने वो यहाँ पे नेम लिस्ट है और यहाँ पे फाइव सब्जेक्ट है हमारे सामने, जहाँ पे मैथ्स है, साइंस, इंग्लिश, हिंदी और सोशल साइंस। फर्स्ट जो मैं स्टार्ट कराऊंगा आपको कि total कैसे निकालते हैं, then Percentage कैसे फाइंड आउट करेंगे, Average, Rank, Pass/Fail निकालना है based on subject wise, then grade भी निकालना है सब्जेक्ट वाइज, एंड फाइनली जो देखेंगे वो Pass/Fail एंड Compartment जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक रहने वाला है, क्योंकि ये जो Pass/Fail एंड Compartment है वो पूरे ओवरऑल सब्जेक्ट का आपको निकाल के देगा कि किस तरीके से आप फाइंड आउट करने वाले हैं। तो फर्स्ट हमारे सामने यहाँ पे जो डेटा गिवन है, जहां पे नेम लिस्ट है और पांच सब्जेक्ट जो आपके सामने गिवन है। अब पहला क्वेश्चन आता है कि यहाँ पे total आप कैसे निकालें। फर्स्ट यहाँ पे total कैसे निकालें, इसके लिए मैंने यूज करा फॉर्मूला सम, अगेन पूरे रेंज को सेलेक्ट कर लेना है, ब्रैकेट क्लोज और एंटर हिट कर देंगे। क्लिक करने के बाद इसको मैंने ड्रैग कर लिया, सभी स्टूडेंट का यहाँ पे total निकाल के दे दिया है। अगर आपको Percentage निकालना है, इसके लिए मैंने यूज करा equal to, again total marks लेना है डिवाइडेड बाय ये जो मार्क्स ऑब्टेन्ड हुआ है, जो मार्क्स मिले हैं वो कितने मार्क्स में से मिले हैं। तो यहाँ पे फाइव सब्जेक्ट है, मीन्स फाइव हंड्रेड में से मिला है। Then multiply करना है हंड्रेड से, एंटर करेंगे। क्लिक करने के बाद इसको अगेन मैंने ड्रा कर दिया, तो यहाँ पे सभी स्टूडेंट का Percentage निकाल के दे दिया है। इसी तरीके से नेक्स्ट जो ऑप्शन है, जो टॉपिक है हमारा, वो है Average. Average के लिए सिंपली आपको टाइप करना है Average और ऑल सब्जेक्ट को सेलेक्ट कर लेना है, ब्रैकेट क्लोज, एंटर। इसको अगेन ड्रैग कर देंगे तो यहाँ पे सभी कैंडिडेट का Average निकाल के दे दिया है। मार्कशीट में ध्यान रखिएगा कि Average और Percentage की वैल्यू हमेशा सेम आएगा। जो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा वो है Rank. इसके लिए मैंने टाइप करा Rank, ब्रैकेट ओपन करा, अगेन Rank निकालना है बेस्ड ऑन Percentage. तो फर्स्ट Percentage को मैंने सेलेक्ट कर लिया, कॉमा, अगेन पूरे नंबर को सेलेक्ट कर लेना है, F4 से फ्रीज कर देंगे, ब्रैकेट क्लोज, एंटर। क्लिक करने के बाद इसको मैंने ड्रैग कर दिया, तो यहाँ पे हर एक कैंडिडेट का क्या निकाल के दे दिया है, Rank निकाल के दे दिया है। नेक्स्ट जो टॉपिक है हमारा वो है pass fail based on subject. अब मान लेते हैं कि मेरे को चेक करना है कि साइंस सब्जेक्ट में कितने कैंडिडेट जो हैं पास हैं और कितने फेल हैं। इसके लिए यूज करने वाले हैं इफ कंडीशन। इफ का मतलब क्या होता है, यदि। तो जब भी आप इफ कंडीशन लगाते हैं तो वहां पे दो कंडीशन अप्लाई करनी होती है, एक तो ट्रू के लिए, एक फॉल्स। तो पहले आपको लॉजिकल टेस्ट बताने हैं। मैंने सब्जेक्ट को चूज कर लिया, देन यूज करेंगे कि इस सेल की वैल्यू अगर ग्रेटर होता है 33 से, कॉमा, अगर 33 से अबव हुआ तो कैंडिडेट को क्या किया जाए, पास कर दिया जाए। इसके लिए यूज करेंगे कोटेशन, देन मैंने टाइप करा यहाँ पे पास, कोटेशन क्लोज करा, कॉमा, वैल्यू इफ फॉल्स, अगर 33 से बिलो आता है तो क्या करें, तो वहां पे इसको फेल कर दिया जाए, quotation close and bracket close. Enter करा मैंने, क्लिक करने के बाद इसको मैंने ड्रैग कर दिया, तो यहाँ पे साइंस सब्जेक्ट में कितने कैंडिडेट पास हैं, कितने फेल हैं, वो निकाल के दे दिया है। अब देखिए यहाँ पे ये फेल है, क्यों? क्योंकि इसके मार्क्स 19 है। अगर यहाँ पे मैंने मार्क्स चेंज कर दिया, फेल है ना, अगर मार्क्स मैंने यहाँ पे 34 करा और एंटर हिट करा, तो आप देखेंगे कि यहाँ पे इसको पास कर दिया गया है। नेक्स्ट जो निकालने वाले हैं वो ग्रेड बेस्ड ऑन सब्जेक्ट। अब यहाँ पे मेरे को चेक करना है मैथ्स का ग्रेड। अब ग्रेड के लिए मैंने यहाँ पे क्राइटेरिया जो बनाया है वो ये है कि अगर 90 से अबव आता है कैंडिडेट का तो ए प्लस दिया जाए, 80 अबव होगा ए देना है, 70 अबव वाले को बी प्लस, 60 अबव आता है तो बी, 50 अबव के लिए सी प्लस, 40 अबव आता है तो सी, और उससे बिलो जितने भी कैंडिडेट है सबको फेल कर देना है। इसके लिए मैंने यूज करा equal to again if condition use करना है। अभी आपने जैसे Pass/Fail निकाला था सिमिलरली यूज करना है ग्रेड के लिए, बट यहाँ पे फॉर्मूला जो यूज करेंगे बेस्ड ऑन क्राइटेरिया। मैंने सब्जेक्ट लिया, अगर इस सेल के वैल्यू ग्रेटर होता है 90 से, 90 अबव होगा तो कैंडिडेट को क्या दिया जाए यहाँ पे ए प्लस।
Comma again same condition को रिपीट करना है। मैंने यूज करा इफ, सेम सब्जेक्ट ले लिया, अगर इस सेल की वैल्यू ग्रेटर होगा 80 से, 80 अबव होगा तो यहाँ पे क्या देना है, यहाँ पे क्या देना है कैंडिडेट को, ए, कॉमा। सेम रिपीट करेंगे इफ कंडीशन, मैंने सब्जेक्ट को चूज कर लिया, अगर इस सेल की वैल्यू ग्रेटर होगा 70 तो 70 वाले को क्या देना है, बी प्लस, कॉमा। अगेन मैंने यूज करा इफ कंडीशन, सेम सेल लिया, अगर इस सेल की वैल्यू ग्रेटर होगा 60 से, देन 60 के लिए क्या देना है यहाँ पे, B, comma. If same cell को सेलेक्ट करा, इस सेल की वैल्यू ग्रेटर होता है 50 से, तो 50 वाले को क्या देना है यहाँ पे, सी प्लस, कॉमा। इफ इस सेल को लिया, इस सेल की वैल्यू अगर ग्रेटर होता है 40 से, तो 40 वाले को क्या देना है यहाँ पे, सी देना है। और अगर 40 से बिलो जितने भी कैंडिडेट है उन सबको क्या करना है, फेल कर देना है। तो यहीं पे लगा देना कंडीशन फेल, कोटेशन क्लोज करा और यहाँ पे, यहाँ पे इफ मैंने 6 टाइम यूज करा है तो 6 टाइम यहाँ पे ब्रैकेट क्या करना है, क्लोज भी कर देना है और एंटर हिट करा। क्लिक करने के बाद इसको ड्रैग कर देंगे तो यहाँ पे सभी कैंडिडेट का ग्रेड निकाल के दे दिया है। नेक्स्ट और जो फाइनल टॉपिक है हमारा, Pass/Fail एंड Compartment. तो यहाँ पे मैं आपको दो तरीके से फॉर्मूला बताऊंगा। पहले तो कॉन्टिफ जो सेपरेटली यूज करेंगे, then Pass/Fail and Compartment, और देन कंबाइंड एक साथ भी करेंगे कि कॉन्टिफ और इफ का एक साथ कैसे यूज किया जाता है। अब क्राइटेरिया Pass/Fail और Compartment के लिए ये है कि अगर हमारे सामने total number of subject 5 है और जो कैंडिडेट पास होता है वो 5 सब्जेक्ट में, देन वो पास कहलाएगा। अगर वो 4 सब्जेक्ट में पास होता है देन Compartment डिस्प्ले हो रिजल्ट में। अगर 3 सब्जेक्ट में पास होता है देन वहां पे भी Compartment आना चाहिए। अगर 2 में पास होता है देन फेल, और 1 में भी पास हुआ तो फेल ही वहां पे डिस्प्ले होना चाहिए। इसके लिए यूज करेंगे फॉर्मूला कॉन्टिफ। मैंने यूज करा कॉन्टिफ। फर्स्ट आपको रेंज देना है, मैंने रेंज सेलेक्ट करा, comma, then criteria, quotation use करा और greater than equal to 33, quotation close, bracket close, enter. Then इसको क्या करेंगे, ड्रैग कर देंगे।
यहाँ पे जो रिजल्ट आया है वो ये है कि पहला जो कैंडिडेट है वो पांच में से पांच सब्जेक्ट में पास है, सेकंड जो पास है वो फोर सब्जेक्ट में, नेक्स्ट वो फाइव सब्जेक्ट में पास है। तो इस तरीके से कैंडिडेट का नंबर ऑफ सब्जेक्ट दिया है कि कितने सब्जेक्ट में पास है, बट रिजल्ट आना चाहिए Pass/Fail एंड Compartment. इसके लिए मैंने यूज करा if condition और ये सेल को लिया मैंने और यहां पे दिया कि अगर कैंडिडेट का नंबर फाइव आता है तो वहां पे क्या किया जाए, पास शो किया जाए, कॉमा। अगेन मैंने यूज करा if condition और इसी सेल को लिया। अगर इस सेल की वैल्यू ग्रेटर या इक्वल होता है थ्री से, then वहां पे कैंडिडेट का रिजल्ट Compartment शो करना चाहिए और अगर उससे बिलो आता है then वहां पे फेल आना चाहिए। यहाँ पे टू टाइम्स ब्रैकेट क्लोज भी करेंगे क्योंकि इफ मैंने टू टाइम्स यहाँ पे यूज करा है। एंटर, now drag कर दिया इसको। अब आपके सामने यहाँ पे रिजल्ट आ गया Pass/Fail एंड Compartment. यहाँ पे पास क्यों आ रहा है, क्योंकि फाइव सब्जेक्ट में वो पास है, फोर सब्जेक्ट में पास है Compartment, फाइव में पास है पास, टू में पास है फेल, फोर में पास है Compartment. तो इस तरीके से यहाँ पे रिजल्ट शो करा है। लेकिन अगर इफ और कॉन्टिफ एक साथ यूज करके अगर आपको Pass/Fail Compartment निकालना है then वो फॉर्मूला कैसे यूज करेंगे वो अभी देखने वाले हैं। इसके लिए मैंने यूज करा if condition और टाइप कर दिया मैंने कॉन्टिफ। पहले तो आपको रेंज देना है जितने भी सब्जेक्ट हैं, कॉमा कोटेशन ग्रेटर देन मैंने यूज करा और equal to thirty three, quotation close bracket close. COUNTIF use करने के बाद अगर रिजल्ट फाइव आता है then candidate को क्या किया जाए, वहां पे पास कर दिया जाए, quotation close comma. Again if condition repeat करेंगे और अगेन मैंने यूज करा कॉन्ट if, same subject को सेलेक्ट कर लेना है, कॉमा देन क्राइटेरिया देना है। मैंने यूज करा quotation greater than equal to thirty three, quotation close and bracket close. अगर यहां पे रिजल्ट आता है ग्रेटर देन और इक्वल टू थ्री, तीन से ऊपर आएगा या इक्वल होगा, then वहां पे रिजल्ट क्या शो करना चाहिए, Compartment.
लेकिन अगर उससे बिलो आता है देन वहां पे फेल आएगा। Quotation close and 2 times bracket close कर देना है। नाउ इसको अगेन ड्रा कर लेंगे तो कैंडिडेट का यहाँ पे डायरेक्टली Pass/Fail और Compartment रिजल्ट शो कर दिया है। तो ऐसे अमेजिंग इंफॉर्मेटिव Video के लिए Video को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगले Video में।